Hello and welcome to Testbook super coaching. तो SSC selection post phase 12 का एग्जाम शुरू हो चुका है, 20 जून से एग्जाम शुरू हुआ है और पहले दो शिफ्ट में जो एग्जाम हुआ है उसके आधार पे हमने स्टूडेंट से बात करी जिन्होंने एग्जाम दिया है और उसी आधार पे हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं कि जो दो शिफ्ट का एग्जाम हुआ है, शिफ्ट वन और शिफ्ट टू 20 जून का, तो कट ऑफ कितनी जा सकती है। देखिए अभी बहुत सारी शिफ्ट बाकी हैं, हम सिर्फ दो शिफ्ट के आधार पर यहाँ पर कट ऑफ का आकलन करने की कोशिश कर रहे हैं। थोड़ा सा हमने पिछले साल की जो कट ऑफ है उसको भी यहाँ पर समझा और उसके आधार पर हम कट ऑफ यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो आप लोग वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, अपने साथियों तक पहुंचा दीजिएगा। तो देखिए आपको पता है selection post जो है उसमें तीन कैटेगरी होती है, मैट्रिकुलेशन यानी दसवीं पास, इंटरमीडिएट यानी बारहवीं पास और ग्रेजुएशन या उससे ऊपर वाले। एग्जाम पैटर्न सबका सेम होता है। ये मैं official exam pattern का स्क्रीनशॉट आपको दिखा रहा हूं। इसमें आपके 25 क्वेश्चन जो है 50 नंबर के आते हैं जनरल इंटेलिजेंस के, जनरल अवेयरनेस के 25 क्वेश्चन 50 नंबर के, क्वांट के 25 क्वेश्चन 50 नंबर के, इंग्लिश के 25 क्वेश्चन 50 नंबर के। टोटल आपके जो है 100 क्वेश्चन आते हैं 200 नंबर के। तो ये 200 नंबर में से आपकी कट ऑफ जो है तैयार होती है। एग्जाम पैटर्न सेम है, लेकिन कट ऑफ जो है आपकी मैट्रिकुलेशन, इंटरमीडिएट, ग्रेजुएशन तीनों की अलग-अलग होती है। तो बेसिकली अगर आप देखेंगे पिछले साल में तो बहुत वरी करती है कट ऑफ। अगर आप देखेंगे मैट्रिकुलेशन में किसी पोस्ट की कट ऑफ कुछ होगी, किसी पोस्ट की कुछ होगी, तो इस तरह से कट ऑफ जो है चलती है। और पिछली बार की तुलना में इस बार वैकेंसीज है कम, तो कट ऑफ जो है हाई जाने के चांसेस हैं। हाई जो है यहाँ पर मानिए कि 150 के ऊपर तो हाईएस्ट कट ऑफ जाती है। हाईएस्ट मतलब जिसमें आपको सबसे बेस्ट पोस्ट मिले वो कट ऑफ आपकी 150, 160 जाती ही जाती है। बाकी 150, 140, 130 पे भी आपको पोस्ट मिलती है। ठीक है, तो कितनी कट ऑफ जाएगी हाईएस्ट के आधार पर हम लेके चल रहे हैं यहाँ पर। तो पहले मैट्रिकुलेशन की बात करें यहाँ पर, तो हमने स्टूडेंट्स से बताया कि सारी पोस्ट वाइज कट ऑफ बताना तो मुमकिन नहीं है, तो मैं एक ओवरऑल लेवल पे यहाँ पर बता रहा हूँ कि हाईएस्ट कट ऑफ कितनी जा सकती है मैट्रिकुलेशन, ग्रेजुएशन और इंटरमीडिएट में। तो देखिए मैट्रिकुलेशन में जो हमारा आकलन है वो highest cut off general category में 155 के आसपास जाने की संभावना है। 145 से 155 के आसपास जो है वो जनरल कैटेगरी में हाईएस्ट कट ऑफ जा सकती है। ओबीसी में 135 से 145 के आसपास, एससी में 115 से 120 में, एसटी कैटेगरी में 115 से 120, एससी एसटी में थोड़ा बहुत फर्क रहेगा, ज्यादा नहीं, ईडब्ल्यूएस में 130 से 135, ये आपकी हाईएस्ट कट ऑफ जा सकती है। कुछ कैटेगरी में इससे थोड़ी सी ऊपर भी हो सकती है, कुछ कैटेगरी में इससे कम भी हो सकती है। और ये सिर्फ हम पहले दिन की यानी 20 जून शिफ्ट 1 और शिफ्ट 2 के आधार पर बात कर रहे हैं। इसमें बदलाव आगे चल के हो सकता है, क्योंकि पेपर अगर ऊपर नीचे होता है पेपर का लेवल, तो नॉर्मलाइजेशन का भी इफेक्ट पड़ता है।
ठीक है। इंटरमीडिएट और ग्रेजुएशन में ऑलमोस्ट जो है कट ऑफ आप पिछले साल देखो सेम ही रहती है। यहाँ पर 155 से 165 के आसपास जो है यहाँ पर हाईएस्ट कट ऑफ जा सकती है इंटरमीडिएट और ग्रेजुएशन लेवल में। ओबीसी में 150 से 160, एससी और एसटी कैटेगरी में 125 से 135 के, के आसपास और ईडब्ल्यूएस में 145 से 155 के आधार आसपास जो है वो कट ऑफ जा सकती है। तो ये कट ऑफ आपको इंटरमीडिएट और ग्रेजुएशन में देखने को मिल सकती है। अगर यहाँ पर बात की जाए कितने क्वेश्चन पे, तो मैट्रिकुलेशन में आप मान के चलिए अगर आप जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में आते हैं तो आप मान के चलिए 70 से 80 सवाल जो है वो आपके होने चाहिए सही। 70 से 80 सवाल जो है वो आपके होने चाहिए और यहाँ पर जो है आपके 75 से 85 सवाल होने चाहिए। 75 आप मानिए 75 सवाल आप जो है, अ, एवरेज मान के चलिए कि आपके सही होने चाहिए, ठीक है, कट ऑफ को क्लियर करने में। तो ये आपकी जो है कट ऑफ यहाँ पर रह सकती है। क्लियर है? तो ये कट ऑफ आपके रहने के चांसेस यहाँ पर बन रहे हैं। बाकी कट ऑफ में थोड़ा बहुत बदलाव और हो सकता है आगे जाके, पेपर हो सकता हो किसी दिन इजी किसी दिन हार्ड या मॉडरेट आ जाए, पेपर के लेवल चेंज हो जाए, हाँ फिर उसके बाद जो है आंसर की आएंगी तो और थोड़ी सी क्लियरिटी आएगी। बाकी पहले दिन के दो शिफ्ट के एनालिसिस के आधार पर इस कट ऑफ के रहने के चांसेस हैं। कट ऑफ बहुत वरी करती है, ये आपको ही पता है। और आने वाले एग्जाम की तैयारी के लिए आप सुपर कोचिंग के साथ जुड़ जाइए, जहां पे आप कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हैं, ठीक है, सुपर कोचिंग के साथ। तो देखिए आप SSC की बात हुई तो SSC के हर एग्जाम का जो है सुपर कोचिंग अवेलेबल है। उसके साथ साथ देखिए आपका एक है ऑल SSC एग्जाम, जिसमें SSC के सारे एग्जाम कवर होते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, जब भी आप किसी सुपर कोचिंग में एनरोल कर रहे हैं तो मेरा कूपन कोड लगाइए Anurag, A N U R A G, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। जैसे ऑल SSC एग्जाम है, इसमें क्या है, SSC के सारे एग्जाम्स आपको एक जगह पर मिलते हैं। जैसे कौन कौन से एग्जाम इसमें शामिल है, कहाँ गए एग्जाम के नेम, कहाँ गए हैं, एक बार मेरे को चेक करने दीजिए। इसमें ऑल SSC एग्जाम नेम्स नहीं दिख रहे हैं, मैं आपको, अच्छा ये सीजीएल का ओपन हुआ है, चलिए सीजीएल है। ऑल SSC एग्जाम में आपके सीजीएल, एमटीएस, हवलदार, selection post ये सारे रहते हैं। इनमें आपको live classes, doubt session, revision session, strategy session, mock test, practice questions, PDF notes, study notes, सब कुछ आपको मिलता है। अब प्राइस देखिए, आपका सीजीएल का प्राइस की बात हो रही है तो देखिए ऑल SSC एग्जाम ही, ऑल SSC एग्जाम छह महीने का आपका अठारह छप्पन दिख रहा है और बारह महीने का पच्चीस सत्तर रुपए। ये प्राइसेस जो है चेंज होते हैं, ठीक है, चेंज हो सकते हैं, लेकिन आपको डिस्काउंट लेने के लिए कूपन कोड लगाना है Anurag, A N U R A G. जब भी आप इस वीडियो को देखेंगे तो उसका जो भी प्राइस होगा उसमें ये कूपन कोड लगाएंगे तो आपको डिस्काउंट ही मिलेगा। जैसे अब एक आपका देखिए प्राइस कम हो गया, छह महीने का बारह सौ और बारह महीने का सोलह सत्तर रुपए हो गया। मॉक टेस्ट और प्रीवियस ईयर पेपर लगाने के लिए आप पास प्रो से जुड़िए। एक ही पास प्रो में आपके साढ़े आठ सौ एग्जाम के लिए मॉक टेस्ट और पीवाईपी मिल जाते हैं। एक साल का पास प्रो फाइव ट्वेंटी नाइन है, दो साल का सिक्स नाइनटी नाइन। इसमें डिस्काउंट के लिए अप्लाई कूपन जाइए, कूपन कोड लगाइए अनुराग पास, A N U R A G P A double S, और आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। एक साल का पास प्रो आपका हो गया फोर सिक्सटी फाइव और दो साल का हो गया छह सौ पंद्रह रुपए का, ठीक है। और आपके मन में कोई सवाल, कोई डाउट हो तो मेरा Telegram channel Anurag sir testbook, इसको ज्वाइन कर लीजिए, क्यूआर कोड है, इसको स्कैन करिए और जुड़ जाइए मेरे साथ। फिलहाल इस सेशन, इस वीडियो को यहाँ पर खत्म करेंगे, आपसे फिर मुलाकात होगी। टिल देन आप लोग अपनी ExamPreparation और अपडेट के लिए सुपर कोचिंग के साथ बने रहिए।